नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका हमारे YouTube channel examanubhav पर। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Lekhpal final result news है, final cut off जो ऑफिशियल कट ऑफ आई है। पहले तो हम उन्हीं जिन्होंने यहाँ पे सफलता पाई है उन अभ्यर्थियों को कॉन्ग्रेचुलेसन्स टू ऑल। और यहाँ पे सात हज़ार नौ सौ सत्तासी अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है, क्योंकि यहाँ पे आठ हज़ार पचासी पदों पे विज्ञापन जारी किया गया था जनवरी दो हज़ार बाईस में। डिटेल से बात करेंगे फ्रेंड्स, आपसे बताऊंगा कि यदि चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। यहाँ पे फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं लेखपाल भर्ती, यहाँ पे सात हजार नौ सौ सत्तासी अभ्यर्थियों का हुआ चयन। यहाँ पर तीस दिसंबर की रात में यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ पे रिजल्ट अपडेट किया गया है, अपलोड किया गया है। फ्रेंड्स, नए साल में यहाँ पे सात हजार नौ सौ सत्तासी लेखपाल प्रदेश को मिल जाएंगे। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी ने शनिवार को लेखपाल भर्ती का अंतिम परिणाम जारी कर दिया। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ष दो हजार बाईस में, जनवरी दो हजार बाईस में यहाँ पे लेखपाल के आठ हजार पचासी पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था। दो हज़ार इक्कीस जो पीटी दो हज़ार इक्कीस के आधार पर ही यहाँ पे दो लाख सड़सठ हजार छह सौ सतहत्तर अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया गया था मुख्य परीक्षा के लिए। आपको बताऊंगा कि इकतीस जुलाई दो हज़ार बाईस को इसकी लिखित परीक्षा कराई गई थी, जिसमें अभ्यर्थी बैठे थे दो लाख बारह हजार नौ सौ पंद्रह अभ्यर्थी सम्मिलित हुए थे और कुछ अभ्यर्थी यहाँ पर कोर्ट चले गए थे। कोर्ट किस लिए गए थे? क्योंकि यहाँ पर फ्रेंड्स की दो क्वेश्चनों के लेके विवाद था, जिसमें दो मई दो हज़ार तेईस को लिखित परीक्षा का परिणाम जारी किया गया और इस बीच दो सवालों को लेकर अभ्यर्थी सुप्रीम कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद यहाँ पे उत्तर कुंजी संशोधित उत्तर कुंजी जारी की गई। यहाँ पे लास्ट में चौदह से सोलह दिसंबर को जब सुप्रीम कोर्ट ने अपना यानी संशोधित उत्तर कुंजी जारी करने के लिए कहा, तब चौदह से सोलह दिसंबर को पंद्रह सौ छियानवे अभ्यर्थियों को अभिलेख परीक्षण के लिए और बुलाया। सत्ताईस हजार अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। पंद्रह सौ छियानवे अभ्यर्थियों को अलग से बुलाया जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे पहले तो पचहत्तर कट ऑफ गई थी, अब यहाँ पे जब आठ हजार पचासी पद हैं तो अभ्यर्थियों को यहाँ पे जो आयोग को बुलाना चाहिए बारह हजार अभ्यर्थियों को ही बुलाना चाहिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। देखिए यहाँ पे चरण इतने नहीं है तो आयोग, मुझे लगता है अभ्यर्थी भी इसमें ही खुश रहते हैं, मगर ये चीजें उनको समझनी चाहिए कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यदि आप करवा लेंगे तो आप फाइनल सिलेक्शन नहीं होगा आपको, क्योंकि आपके मार्क्स डिपेंड करते हैं फाइनल सिलेक्शन के लिए। जितने ज्यादा मार्क्स होंगे, अब final cut off पचहत्तर गई है, सत्ताईस हजार अभ्यर्थियों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था, तब फाइनल जो कट ऑफ, क्योंकि तीन गुना अभ्यर्थियों को बुलाया गया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। अब ये भी चीज आपको समझनी है कि जब आठ हजार पचासी पद हैं और सत्ताईस हजार अभ्यर्थियों को बुलाया गया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो कट ऑफ डेफिनेट बढ़ेगी बढ़ेगी, पचहत्तर तो नहीं होगी। तो इसलिए मैं शुरू से कह रहा था कि भाई जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है वो ये मत माने कि उनका फाइनल सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन तो अस्सी से ऊपर वालों का ही होगा। अब यहाँ पे जो आयोग ने final cut off जारी की है इसके विषय में भी अब मैं आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे उन्हीं अभ्यर्थियों का चयन हुआ है जो बयासी प्लस थे, यानी कट ऑफ जितनी गई है मैं वो आपको बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पे एक सौ अट्ठासी अभ्यर्थी जो दिव्यांग श्रेणी में थे उनको वो यहाँ पे नहीं मिल पाए हैं, पात्र नहीं मिल पाए, इसलिए यहाँ पे जो final result आया है सात हजार उन्नीस, सात हजार नौ सौ सत्तासी अभ्यर्थियों को फाइनल सफल घोषित किया गया है। तो यहाँ पे final cut off दिया गया है, देख सकते हैं अनारक्षित वर्ग के लिए तिरासी दशमलव दो पाँच गई है और अनुसूचित जात यानी कि एससी के लिए पचहत्तर गई है, एसटी यानी अनुसूचित जनजाति की सड़सठ दशमलव पाँच जीरो गई है, ओबीसी यानी अन्य पिछड़ा वर्ग इक्यासी दशमलव दो पाँच गई है और ईडब्ल्यूएस भी इक्यासी दशमलव दो पाँच गई है, यानी ईडब्ल्यूएस और ओबीसी सेम गई है। और जो final cut off जो अनरिजर्व कैटेगरी की है तिरासी दशमलव दो पाँच है। तो मैं पहले ही कह रहा था कि जिनका बयासी प्लस है उन्हीं का फाइनल सिलेक्शन होगा। आप मेरे जो पिछले वीडियो हैं उनका आप अवलोकन कर लें, उसका मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया या आई बटन पे दे दिया, यहाँ पर जाके देखें। उसमें मैंने साफ साफ कहा है कि भाई ये आयोग है, आपको लॉलीपॉप दे रहा है, ज्यादा से ज्यादा अभ्यर्थियों को बुला रहा है, तो आप ये मत सोचिए कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। देखिए ये जो डबल स्त्री यानी दो स्त्री परीक्षा है ये खराब है, मैं इसका विरोध इसलिए करता हूं कि उन्हीं अभ्यर्थियों को बार बार मौका मिलता है जिनका कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाता है। या फिर आप पेट की जो समय अवधि बढ़ाएं, एक वर्ष पीटी का रखते हैं तो जितने भी अभ्यर्थी हैं बार बार पीटी की तैयारी में हर वर्ष पीटी की तैयारी करते रहते हैं, उस पीटी से एक से दो भर्तियां निकलती हैं और पता चला हुआ या नहीं हुआ। और यहाँ पे देख सकते हैं दो जनवरी 2022 से दिसंबर 2023 कितने वर्ष हो गए, दो वर्ष हो गए। तो दो वर्ष लग जाता है मिनिमम, ये इतनी त्वरित भर्ती करवाने के बाद दो वर्ष लग जाता है। कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के हैं यहाँ पे उनहत्तर गए, पहले आप कट ऑफ देख लें। और जो विकलांग श्रेणी के हैं जितने भी भूतपूर्व सैनिक के, महिला की गई है जो सतहत्तर दशमलव दो पाँच, महिलाओं का थोड़ा सा कह सकते हैं बेटर है, मगर इतनी भी कम नहीं है। हाँ, आप, आप आज के समय में यदि आपको फाइनल सिलेक्शन चाहिए, अब तो चीज़ें बदल गई हैं क्योंकि पीटी ही इतना टफ कर दिया है। इस बार का जो पीटी 2023 की परीक्षा हुई आप देख सकते हैं कि लेवल बहुत ही अच्छा था और जितने भी कैंडिडेट थे कि सोच रहे थे कि पैंसठ ही नंबर आ जाएं, पहले सत्तासी नब्बे नब्बे लेके आते थे, वो अब अभ्यर्थी सोच रहे हैं कि हमारे पैंसठ प्लस ही मार्क्स बन जाए तो मुझे मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने का मौका मिल जाए। तो ऐसा अब चीज़ें बदल चुकी हैं, पेपर का लेवल भी अच्छा आ रहा है, तो जिसके चलते अभ्यर्थी, अभ्यर्थियों को जो मेहनत करेगा उसी का चयन होगा मुख्य परीक्षा के लिए। और जितनी भी मेरा मानना है कि आयोग को ये करना चाहिए कि जितने पद हों उससे डेढ़ गुना अभ्यर्थियों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाएं। हाँ, कष्ट जरूर होगा अभ्यर्थियों को, मगर उससे भर्ती जल्दी और होगी। भाई सत्ताईस हजार अभ्यर्थियों को बुलाया तो लेट ही तो ही ना भर्ती।
यही आप बुलाते पंद्रह हज़ार अभ्यर्थियों को या बारह हज़ार अभ्यर्थियों को बुलाते, आठ हज़ार भर्ती थी, बारह हज़ार अभ्यर्थियों को बुलाते, तो कम समय में आप जल्दी काम कर सकते थे। तो ये चीज़ें हैं, समझना चाहिए अभ्यर्थियों को भी। तो अभ्यर्थी भी गुमराह होते हैं और आयोग भी चीज़ें नहीं समझता है। तो बेसिकली मैं यहाँ पे आपको ये बता रहा हूँ कि कट ऑफ कितनी गई है, और मैंने आपसे कहा था कि जिनका इक्यासी प्लस है चयन उन्हीं का होगा और डेफिनेट कट ऑफ बढ़नी थी। तो आप देख सकते हैं ये है छोटी सी न्यूज़ जो मैंने आपको दी। और भी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं सभी प्रकार की अपडेट पाने के लिए। Thanks for watching, जय हिंद।